सोशल मीडिया पर एक महिला ने ऑर्डर किए हुए खाने की तस्वीर शेयर करते हुए बताया कि उसने zomato से पालक पनीर ऑर्डर किया था, लेकिन जब उसने पार्सल खोला तो पालक पनीर की जगह चिकन मिला। जब भी हमें कुछ बाहर का खाने का मन होता है तो हम झटपट अपने पसंदीदा होटल से अपनी पसंदीदा डिश मंगवा लेते हैं। फूड डिलीवरी की इस सुविधा से हमारा जीवन और भी आसान हो गया है। लेकिन कभी-कभी फूड डिलीवरी वालों से ऐसी गलती हो जाती है जिससे कंपनी का नाम खराब होने लगता है। सोशल मीडिया के इस जमाने में फूड डिलीवरी ऐप्स की खूब फजीहत होती है। ऐसा ही एक मामला फिर से सोशल मीडिया पर सामने आया है, जहां दिल्ली की एक महिला ने आरोप लगाते हुए कहा कि उसने खाने के लिए वेज आइटम ऑर्डर किए थे, लेकिन उसके पार्सल में नॉनवेज आइटम डालकर भेजा गया। महिला ने सोशल मीडिया पर फोटो शेयर कर की शिकायत घटना का जिक्र करते हुए हिमाशी नाम की महिला ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर खाने की तस्वीरों को शेयर किया। तस्वीरों को पोस्ट करते हुए महिला ने लिखा, मैं zomato पर ईटफिट से पालक पनीर, सोया मटर और मिलेट पुलाव ऑर्डर किया था, लेकिन पालक पनीर की जगह zomato वालों ने चिकन पालक डिलीवर कर दिया है। सावन के महीने में चिकन की डिलीवरी अस्वीकार्य है, जबकि मैंने सिर्फ वेज खाने का ही ऑर्डर दिया था। zomato ने महिला की पोस्ट पर दिया यह जवाब। महिला का ये पोस्ट जब वायरल हुआ तो लोग पोस्ट पर तरह-तरह की प्रतिक्रिया देने लगे। साथ ही हुए इस गड़बड़ी के लिए लोग zomato की आलोचना करने लगे। इसके अलावा कई अन्य लोगों ने zomato से हुए डिलीवरी पर अपने खराब अनुभवों को भी शेयर किया, जिसके बाद आखिरकार zomato ने हिमांशी के पोस्ट पर जवाब देते हुए माफी मांगी और कहा कि हम इस गड़बड़ी को सुधारने का प्रयास करेंगे। हम समझते हैं कि यह आपके लिए कितना कष्टदायक रहा होगा। हम आपकी आहार संबंधी प्राथमिकताओं को बहुत गंभीरता से लेते हैं और उनका अनादर करने का इरादा कभी नहीं रखते हैं। कृपया हमें इसकी जांच करने के लिए कुछ समय दें। हम जल्द से जल्द अपडेट के साथ आपके पास वापस आएंगे।